असलाम उलेकुम तो स्वागत है आप सभी का ग्यापन केडमी के इस नए लेटेस्ट और मॉस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं स्पेसले 10th क्लास वाले स्टुडेंट के लिए उर्दू ग्रामर का निचोड निकाल कर लाई हूं क्योंकि मैं देखी कि कौन-कौन से उर्दू ग्रामर के टॉपिक से रिलेटेट कोश्चन आप लोगे 10th क्लास के उर्दू के एकजाम में हर साल पूछे जाते हैं उन सभी उर्दू ग्रामर के टॉपिक का निचोड निकाली जो कि आज की इस वीडियो में आप लोगों को दे क्यांगे एकजाम वे उर्दू ग्रामर से रिलेटेट कोशन आप लोगे टेंथ के उर्दू के पूचहें उन सभी को आप लोग 100% सही बना करायें भीडियो फेसे एंप लोगों हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि मेरी रोज आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे और जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करकर सब्सक्राइब करते हैं देखिए सबसे पहला हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे साबका और लाहका यह उर्दू ग्रामर का इंपोर्टेंट टॉपिक है जो कि आप लोगे टेंथ क्लास के उर्दू के एक्जाम में साबका और लाहका से दो तीन कोश्टन अब्जेक्टिव में पुछता है तो आप लोग को मालूब होना चाहिए कि साबका और लाहका किसे कहते हैं तो समझ यह साबका जिसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग उपसर्ग और इंग्लिस में प्रीफिक्स क्या बोलते हैं प्रीफिक्स और हिंदी में उपसर्ग और आप लोग हिंदी इंग् लग जाए जो किसी लव्ज के किसी वर्ट के शुरू में लग जाए और उसका मानी बदल Dw c को बोला जाता है साब जैसे कि यहांपर देखिये शरम था पहले और शरम के शुरूमें ठीके पहले क्या लग गया है बे लग गया है तो बे शरम हो गया और इसका मानी भी चेंज हो गया तो ये जो बे शुरू में लगा है इसी को बोला जाता है साबका ये जो बे शुरू में लग कर और शरम का मानी बदल दिया है बे शरम कर दिया है तो इस बे को बोला जाएगा साबका ठीके जैसे कि यहां पर एक और देखिए पढ़ था पहले और उसके शुरू में क्या लग गया है अन लग गया है तो अन पढ़ हो गया है ठीके तो अन क्या हो गया है यह अन यह हो गया साबका आप लोग का ठीके यहां पर मोल था पहले और इसके आगे अन लग गया है तो अन मोल हो गया है ठीक है तो अन शुरू में लगा है ना तो अन को क्या बोल देंगे आप लोग साबका तो इसे तरह से question आप लोग के exam में पूछता है कोई भी एक word देगा जिसे की अन पड़ बोलेगा कि अन पड़ में साबका कौन है और option शुरू याद रखीए गई ट्रिक्ष याद करने का शा से साबका और शा से शुरू यानि कि वह हर्फ वह लेटर जो किसी वाड के जो किसी लव्ज के शुरू में लग जाए उसको बोल देते हैं हम लोग साबका ठीक है तो यह आप लोगो को याद हो गया और समझ में भी आ द्याया होगा ठीक आगे बढ़िये दूसरा है लहका और लहका को ढ़ dieser होता है ये फिर वह लेटर का समूह होता है् 라 Ale ऋसको बोलेंगे आप लोग लहका जैसे कि देखिए इड पहले और शनक्त में क्या लग गया है गाह लग गया है तो यह गाह जो यह हो गया आप लोका लाहका तो इद गाह पहले इद था और लास्ट में गाह लग गया और मानी भी चेंज हो गया इद गाह तो यह गाह क्या हो गया आप लोका लाहका दौलत था पहले और लास्ट में क्या लग गया मंद लग गया तो मंद क्या हो गया आप लोका लाहका क्य यह कोई भी एक वर्ड देगा दौलत मंद्ध में लाखका क्यों है तो मंद में मंद मंद जुरा है तो मंद को क्या बोल देंगे आप लोग लाहका देखिए लहागा और लासे लाश्च याद करने का ट्रिक् आप मैं बता दे रही हूँ ला से लाहका ठीक है और ला से लास्ट यानि कि वह लेटर या फिर लेटर का सम्मू जो किसी शब्द के लास्ट में लब जाए उसको बोल देते हम लोग लाहका ठीक याद हो गया होगा और समझ में भी आ गया होगा चलिए आगे बढ़िए अब इस से चीज के नाम को कहते हैं तो वह नाम वह इसम जिस से छोटा होने का हमें पता चले छोटा होने का मतलब भेद हो उस तरह के इसम को उस तरह के नाम को इसमें मुसगर कहते हैं जैसे कि देखिए बाग के जगा बागी चा छोटा लग रहा है संदूक के जगा संदूक चा लो जैसे क्या मालूम चल रहा है वागीचा संदोक चाह यह छोटा होने का संकेतя ही क्टोडा के जगाह से क्टोड़ी में चैसें च्वेकर होने का मालूम चले ना उसAmOR så घूँता होने का मालूम चले देखेड़ का मानी होता है बढ़ा किया हुआ यानि कि वह लब्स या फिर वह नाम जिससे बढ़ा होने का पता जेसे कि घंट गहंयर घंट जुंट है अगर लोग कीज़़ एचल रहा कि घंट जो है वह बढ़ा है थीक तो जिससे बढ़ा होने का पता च ले जिस से जिस नाम से आपलोग को बढ़ा होने का पता चले उसनाम को बोला देता है इसमें मुकबर तो अगर इसn От amazing में तो आप LOG उसकोुसको सही टिक करकराना है ठीक अगे बढ़ ईस में आला इस में आला किसी कहते हैं देखिए इसमे आला उस नाम को कहते हैं जिससे ओजार या हथियार का मालूम चले यानकि ओजार या फिर हथियार के नाम को ही हम लोग इसमे आला कहते हैं चोकी हथोडी लाठी इससे मालूम क्या चल रहा है ये हथी सौरी चोकी नहीं चाकू चाकू हथोडी लाठी ये इससे आला कहते हैं ठीक आगे बढ़िए वाहिद से जमा बनाने के लिए आप लोगों के एक्जाम में पूछता है यह तो पक्का है कि पूछेगा हंडेट परसेंट पूछेगा कोई भी एक उठा लेगा लफ्ज जैसे कि मालेजिए फिक्र उठा लिया बोलेगा कि फिक्र का जमा क होगा और उसन में चार उसन देढ़ेगा तो आप्लों को सही चुनना है तो सबसे पहले समझी वाहिद को हिंदी में बोलते हैं यह लग्त Huracan' समान हो गया एक से ज्यादा चीज के एक सवान के नाम को लोगो बोलते हैं जिसे कि मैं बोल दी एक कलम तो यह क्या हो गया आप लोंका वहीद लेकिन एक से ज्यादा गलम में तो वह क्या हो गया जमा अगर बुलेंगे देखिए तो इसे तरह से question पूछता है, जैसे कि फिक्र का बोलेगा, फिक्र का जमा क्या होगा, तो फिक्र का जमा होगा, अफकार, जो भी option में अगर अफकार आप लोगो दिखाई दे, उसको tick कर देना है, जैसे कि देखिए, हरकत का जमा क्या होगा, plural क्या होगा, हरकत एक singular word है, singular love है अब इसका plural यानि कि बहु अचन क्या होगा तो हरकात, फेल का तो अफ़ाल तो इस तरह से कोई भी एक लफ उठा लेगा और पूछ देगा कि इसका जमा क्या होगा यह तो 100% chances है कि पूछेगा यह पूछेगा इस से related question मतलब एक दो तो पूछाई जाता है तो इसको आप लोगों को ध्यान में रखना है वाहिट से जमा वाला एक ना एक जरूर पूछेगा आगे बढ़िए मुतरादिफ हैं मुतरादिफ किसे कहते हैं मुतरादिफ को हिंदी में बोलते हैं पारेवाची शब्द और इंग्लिस में बोलते हैं synonym यहाइनकि वह शब्द वह लफ्ज जो सेम मीनिण रखता हो दूसरे लफ्ज के वह शब्द वह लफ्ज जो का जिसका अर्थ दूसरे शब्द के बिल्कुल समानों उस लफ्ज को बोला जाता है मुतरादिफ the word that has same meaning of another word that is called synonym यानि कि मुत्रादिफ दुख और दुख का मुत्रादिफ क्या हो गया तकलीफ दोनों एक समान अर्थ रखते हैं मानी रखते हैं मैं अगर दुख बोलू तो भी आप लोग को समझ में आ जाएगा कि हाँ कोई ना कोई तकलीफ है और अगर मैं बोलू तकलीफ तो भी आप लोग समझ में आ जाएगे कि हाँ इसको कोई तकलीफ है तीके तो दुख और तकलीफ दोनों का मतलब एक ही है तो इस तरह के लव्ज को बोला जाता है मुत्रादिफ लव्ज एक समान अर्थ रखने वाली लव्ज को मुत्रादिफ लव्ज अगर दुख बोलू तकलीफ बोलू परिशानी बोलू सब का मतलब एक ही है ठीके अर्थ एक ही है अगर मैं बोलू कि उनका इन्टाकाल हो गया है तो अभी आप लोग समझ जाएगे कि वो इस दुनिया में नहीं रहे और अगर ये बोलू कि उनकी मौत हो गई है तो समझ में आ जाएगा तो उभी इस दुनिया में वो नहीं है तो दोनों का मतलब एक ही है तो एक समान आर्थ रखने वाले शब्द को मुतरादिफ कहते हैं आगे बढ़िए जिद और इससे भी कोशन आप लोगों को देखने को मुलता है और ज्यादातर इसी से देखने को मिलता है कोई भी एक लफज दे देता है और बोलता है कि बताई इस लफज का जिद क्या है ठीक है तो जिद बोलते हैं अपोजिट वर्ड को जिद को इंगलिस में बोलते हैं एंटोनिम और हिंदी में बोलते हैं विप्रितार्तक सब्द यानि कि वह शब्द वह लफज जिसका मानी द कशीब का उल्टा फिराज कुफर का इमान दुखी का सुखी ठीक है आसमान का जमीन अपोजिट वर्ड को बोलते हैं हम लोग जिद इससे कोशन आप लोगों को पूछना ही पूछना है सबसे ज्यादा इसी से पूछता है ठीक है आगे हैं मुजक्कर और मौनस यह दोनों मुजक्कर को हिंदी में बोलते हैं यानि कि वह लफ जिससे पूरूश जाती का होना पता चले उसको बोलते हैं हम लोग मुजक्कर जैसे कि कलम देखिए ठीक है कलम क्या है मुजक्कर है क्योंकि हम लोग यह बोलते हैं कि कलम नया है आप लोग कभी इससे सुने कि कलम नहीं है नहीं कलम नया है तो कलम क्या होगे आप लोग का मुझकर ठीक है मुझकर होता है कलम कलम नया है तो इससे क्या मालूम चल रहा है पुरूस जाती का होना पता चल रहा है तो कलम होगे आप लोग का मुझकर ऐसे आप लोग कभी सुने है कि कलम नई है नहीं कलम नया है होता है तो कलम क्या हो गया मुजड़ कर मजमून गीत बुखार वगार ये सब क्या है मुजगर हो और झाल ओखार मुझे बुखार हो गया है घिक कि वह लब्स जिससे किसी इस्त्री जाती का होना पाता चले उसे बोलते हैं हम लोग मुझे अब खबर मिला है अब जो बोलता होगा खबर मिला है वो गलत बोलता है तो यहां पर खबर क्या हो गई मुझे हो गई क्योंकि खबर मिली है मिली है ऐसा थोड़ना होता है खबर मिला है खबर मिली है इसको क्या बहुत ही अच्छे तरह कैसे समझ गए अगर इससे रिलेटेट कोश्चन आप लोग के एक्जाम में देखने को मिलता है हंडेट परसंट देखने को मिलेगा बस आप लोग उसको सही सही टिक करके आना है ऐसा हो यह नहीं सकता कि इससे कोश्चन ना पूछे हंडेट परसंट पूछेगा ठीक है तो आप लोग को दौसों टौपिक को तो मैं आप लोग को समझा दी अब इसका मतलब यह नहीं reminders को मिलता है कोई भी एक मुहावरा देगदेगा और बुलेगा कि बता ही इसका मानी क्या है जैसे की बाल की खाल खीचना का मानी बहूं को मलूम है और पूछेगा कि बता है इसका मानी क्या मातरा है यानि कि फरार हो जाना भाग जाने को बोलते हैं 9-11 होना तो वगर वगर बहुत सारी मुहावरे हैं इस दुनिया में तो कोई भी एक मुहावरा पुछ देगा और उसका पुछेगा कि बताई इसका मानी क्या हो है तो आप लोग को बताना है ठीक है आगे बढ़ी जुम्ला द सेंटेंस दिया गाएं आपनों को बताना है कि कौन सा सेंटेंस सही है ठीक है और मां ली जी आपसवल में दिया रहता हैं एहमद ने पटना जा रहा है और पूछेए अपसं जो है कौन सा जुमला जुमला सही है तो ऐसे तो होता नहीं है कि एहमद को पठना जा रहा है ऐसा तो होगा नहीं एहमद ने पटना जा रहा है यह वाला भी है नहीं होता है एहमद पटना जा रहा है यह वाला है होता है ठीक है तो यह होगा आप लोग का सही जावाब तो इस जरू नहीं कि यह सवाल पूछेगा कोई भी एक सेंटेंस दे सकता है और पूछत है कि बताइए कौन सा जुम्ला दुरूस्त है तो आप लोग को है और है में कंफ्यूज नहीं होना है एहमस पटना जा रहा है यहां पर यह वाला है रहेगा ठीक है तो इस तरह से अगर कोश्चन पूछता है तो आप लोगों को सही टिक करके आना है जुम्ला दूस्त करने व कौन इसमनक्रा है चारों अपसन में से आप लोगों को बताना है कि कौन इसमनक्रा है या फिर कौन इसमनक्रा है ठीक है तो आप समझे इसमनक्रा किसे कहते हैं देखे इसमनक्रा को हिंदी में बोलते हैं ब्यक्ति वाचक संग्या और इंग्लिस में बोलते हैं प्रॉपर न जैसे कि मैं बोलू कि सलीमा वह यूटुब चैनल से पढ़ाई करती तो यूटुब चानल ज nuclear पूरिजाती करती सलीमा यापन नाम के चानल से पढ़ाई करती है तो अब मैं आपनों को एक खास नाम बता दी ग्यापन एकेडमी की वो जो सलीमा है ना वो ग्यापन एकेडमी नाम के यूटूब चैनल से पढ़ाई करती है तो यहाँ पर यह जो ग्यापन एकेडमी है यह खास नाम हो गया तो ग्यापन एकेडमी क्या हो जाएगा इस मारफा हो जाएगा खास चीज के नाम को इस मारफा करते हैं मैं बोल दी नदी तो नदी में तो सभीशन आजाएंगे लेकिन अगर मैं बोलू कि पटना शहर तो पटना क्या हो गया खास नाम हो गया जिसको बोल देंगे आप लोग इस मार्फा ठीक है तो इस तरह से कोश्चन पूछता है तो आप लोग को एकजाम में सही टिक करके आना है ठीक है आगे बढ़िए सवालिया तो सबसे पहले समझे सवालिया किसे कहते हैं सवालिय सवाल करने को जिस जुमले में आप लोग को सवाल दिखाई दे कोश्चन उसको बोल देते हैं सवालिया जैसे कि तुम कौन हो वह कहां जा रही है तो इसमें सवाल पूछा जा रहा है कि वह कहां जा रही है तुम कौन हो तो यह जो सवाल इस सेंटेंस में आप जम्ला है और अपसर में देदेगा सवालिया खबरिया अम्रिया और सिफ़त तो वह कौन है किस तरह का जम्ला है तो इसमें कोशन का मालूम चल रहा है ना तो वह कौन है ये एक सवालिया जम्ला है ठीक है तो इस तरह से कोशन पूछता है तो आप लोग तो फटा-फट लगा करा जाएंगे सही सही आगे है खबरिया यानि कि वैसा जुम्ला जिसे खबर का पता चले जैसे कि एहमद का खत आया इससे आप लोग को खबर मालुम चल रहे हैं कि हाँ एहमद का खत आ गया अभी लता मंगेज कर जी का इंतिकाल हो गया है तो आप लोग को खबर मिला की लता आगे बढ़िए अम्रिया उस तरह के जुम्ले को कहते हैं जिसमें आप लोग को ओर्डर हुक्म दिखाई दे जैसे कि एक गिलास पानी लाओ ठीक है तुम मेरा पैर दबाओ ठीक है तुम वहां जाओ तुम पढ़ाई करो जिसमें ओर्डर दिया जाए हुक्म दिया जाए उस कि विशेष्टा को बता है उसकी कौॉलिटी बता है की वो जी लाल विशेष्टा बता रहा है रहा है विशेष्टा है क्वालिटी है टुपि की कि टोपी जो है वो लाल है तो ये लाल क्या हो गया आप लोग का सिफत हो गया ठीखें तो वह लवज जो किसी चीज की विशेषता को बता है features बता है, quality बता है कि वो अच्छा है कि बुरा है कि वो कैसा है तो उस तरह के लवज को हम लोग बोलते हैं सिफत एहमद की टोपी लाल है तो इसमें लाल हो गया सिफत एहमद नेक लड़का है तो एहमद नेक लड़का है इसमें क्या सिफत है बताईए तो जरा एहमद नेक लड़का है तो इसमें जो नेक सब्द है ये सिफत है क्योंकि इसमें मालूम चल रहा है एहमद की quality, एहमद की विश्रेष्टा बताई जा रही है कि एहमद जो है, वो क्या है, नेक लड़का है, तो नेक क्या होगे आप लोग का सिफत, तो इस तरह से कोई भी एक sentence दे देता है, माल लिजे एहमद की टोपी लाल है, और पुछता है कि बताई इसमें सिफत कौन है, तो ऑप्सन में देदेगा एहमद, बी में देदेगा टोपी, सी में देदेगा लाल, और डी में देदेगा है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, एहमद की टोपी लाल है, में इसमें सिफत कौन है, तो लाल है, तो जिस भी ऑप्सन में आप लोग को लाल दिखाई दे, अब ज कमजादी इससे रिलेटेट कोई भी कमफ्यूजन हो आप हमें कमेंट करकर पूछ सकते हैं वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग करी दिये होंगे तो फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में नेक्स टॉपिक के साथ तब तक के लिए जहिंद और खुदाहाफिज